हाँ तो चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, आज का क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज के क्लास में हम लोग जो है यानी इंग्लिश का, यानी इंग्लिश का जो कल का एग्जाम होने वाला है उसके लिए वायरल subjective क्वेश्चन बताने वाले हैं। बहुत स्टूडेंट को सब्जेक्टिव यानी subjective का टेंशन हो रही होगी, तो आप सभी के लिए मैं वायरल subjective क्वेश्चन लेकर आ चुका हूं जो आपको सीधे परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो सभी मेरे प्यारे स्टूडेंट जो है इन subjective क्वेश्चनों को अच्छे से याद कर लीजिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, ठीक है। जैसे मैं आपको फिजिक्स और यानी बायो का subjective दिया था यानी एक एक वीडियो में और पूरा लड़ा, उसी तरह से मैं आपको जो है इंग्लिश का अभी subjective बताने वाला हूं जो आपको सीधे परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो इसे आप लोग नोट करके अच्छे से याद कर लीजिएगा, या फिर आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होकर के वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, ठीक है। वहां से पीडीएफ डाउनलोड करके एक बार अपने कॉपी में लिख करके याद जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, हम लोग जो है क्लास को शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले आप सभी से मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंचे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में भी शेयर करने की कोशिश कीजिएगा, ताकि आपके दोस्त भी जो है कल के एग्जाम में गर्दा गर्दा उड़ा दे, ठीक है। तो चलिए देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन में आ चुका है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि why does, देखिए why does the poet John Donne wants to go away from his beloved. मतलब ये कि जॉन डन साहब जो है वो अपने महबूबा से क्यों, क्यों दूर जाना चाहते हैं। तो आपको उसका उत्तर क्या लिखना है, the poet is going on a journey but the nature of the journey is not known. मतलब क्या कि देखिए जो पोएट है वो जर्नी पर जा रहे हैं, लेकिन उसका जो यात्रा है, उसका जो जर्नी है वो यानी प्रकृति का, यानी प्रकृति में ज्ञात नहीं है, मतलब कि वो कहां जा रहे हैं वो ज्ञात नहीं है। आल्सो यानी इसके अलावा ही is going मतलब कि वह जा रहे हैं, because, because मतलब क्या, क्योंकि ही वांट्स हर बिलव्ड मतलब कि वह चाहते हैं कि उनकी महबूबा जो है to be prepared for future मतलब कि भविष्य के लिए तैयार हो जाए, ठीक है। When the poet decided to go his beloved started to weep, मतलब ये कि जब जो है पोएट डिसाइड किया कि अब यानी चलेंगे, यानी अब जो है हम जा रहे हैं, तो उसके बाद उसके जो महबूबा है वो यानी रोने को तैयार हो जाती है, ठीक है। उसके बाद शी बिकेम सैड लिख देना है, ठीक है, मतलब कि वह दुखी हो जाती है या फिर वह उदास हो जाती है। That's why the poets wants to यानी make an any an experiment. मतलब क्या यहां पर क्या लिखना है कि देखिए यहां पर आपको यहां तक याद रखना है कि क्यों यहां the poet is going on a journey but the nature of the journey is not known. Also he is going because he wants her beloved to be prepared for future. When the poet decided to go his beloved started to weep, she became sad. यहां तक क्लियर। उसके बाद आपको क्या लिखना है कि that's why the poets wants to make an experiment, मतलब कि यहां पर क्या है कि कवि एक प्रयोग करना चाहते हैं, ठीक है। वो प्रयोग क्या है कि he wants to amuse that when the parts, when he parts away his beloved weeps, ठीक है, यानी then it, then it is a good sign if finally he dies his beloved would not to have to strive more to weep, ठीक है। यहां से आपको क्या हिंदी में आपको बता देते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि जब वो यानी कवि एक प्रयोग करना चाहते हैं तो वह इस बात से आनंदित है, इस बात से खुश है कि यानी कि ज, कि जब वह अपने प्रिय से यानी महबूबा से दूर रहते हैं तब वो रोती है। ये एक अच्छा संकेत है। अंततः जब कवि की मृत्यु हो जाएगी, जब यानी कवि की मृत्यु हो जाएगी तो उनके महबूबा को रोने के लिए अत्यधिक प्रयास नहीं करना पड़ेगा। Actually she would be already prepared, मतलब कि वास्तव में वह पहले से ही तैयार हो जाएगी। ठीक है, इतना आपको लिखना है, पूरा मार्क्स मिल जाएगा। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप लोग जो है टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा चलते हैं, दूसरा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन हर हाल में याद कर लीजिएगा। ठीक है, जितना क्वेश्चन मैं बता रहा हूं आपको हर हाल में याद कर लेना। ठीक है, what does the, the poet meant by hoping to cease not till death, मतलब कि देखिए कवि का इससे क्या मतलब है, यानी कवि का इससे क्या तात्पर्य है, hoping to cease not till death. आपको अब आपको उसका आंसर क्या लिखना है, the poet wants to say that he is 37 years यानी राइट नो, मतलब कि यानी पोएट जो है कहना चाहते हैं वह अभी यानी 37 ईयर्स के हैं, एंड ही होप्स यानी वह आशा करते हैं that as healthy he is healthy यानी he is right now he will be till his last breath, मतलब क्या ये कि वो अभी 37 साल के हैं और उन्हें आशा है, उन्हें होप है कि वो अभी भी जितने स्वस्थ है वो अपनी अंतिम सांस तक उतने ही स्वस्थ रहेंगे। ठीक है, कवि इससे यही बता यानी इनका मतलब है, कवि यही बताना चाहते हैं कि वो यानी 37 ईयर्स ओल्ड का है, यानी 37 साल का है, और वो यानी अभी जितने भी ईयर्स का है, जितना भी स्वस्थ है, वो अंतिम सांस तक जो है वो यानी स्वस्थ रहना चाहता है। ठीक है, ये आपको याद हो गया होगा आई होप। बहुत आसान भाषा में आप लोग याद कर लीजिएगा। ठीक है, कल का एग्जाम 4 के आना है तो आपको ये क्वेश्चन याद करके जाना होगा। How according to W H Auden do we complete our last journey to the grave, मतलब ये कि डब्ल्यू एच ऑडन के अनुसार, ऑडन के अनुसार जो है यानी कब्र की अंतिम यात्रा कैसी पूरी करती है, तो आपको इसका उत्तर क्या लिखना है, when we die, मतलब कि जब हम मरते हैं, ऑल our यानी डिलाइट आर लेफ्ट बिहाइंड, मतलब कि तो हमारे जो सांस है, जो, जो हमारे सारी खुशी है वो पीछे छूट जाती है। We are first kept in wooden coffin, मतलब ये कि हमें पहले लकड़ी के यानी ताबूत में रखा जाता है। And he the and the people take यानी टेक्स अस टुवर्ड्स ग्रेव, मतलब ये और लोग हमें जो है कब्र की ओर ले जाते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या लिखना है, द यानी they put us in the grave and return away to their home, मतलब ये कि वह हमें कब्र में डाल देते हैं और अपने घर जो है लौट जाते हैं। उसके बाद बाय this way यानी इस तरह से हम we complete our last journey यानी हम अपनी या, यानी लास्ट यात्रा, अंतिम यात्रा जो है वो पूरी करते हैं। ठीक है, इतना लिखना है मेरे प्यारे स्टूडेंट। क्या लिखना है, यानी यहाँ पर है कि डब्ल्यू एच ऑडन के अनुसार जो है हम लोग अपनी या, अंतिम यात्रा कब्र में कैसे पूरी करते हैं, तो आपको उसका उत्तर लिखना है when we die all our delight are left behind. उसके बाद we are first kept in A wooden coffin and the people takes uh, us towards grave. The put यानी they put us in the grave और and return away to their home. By this way by this way we complete our last journey. ठीक है, इतना लिखिएगा पूरा मार्क्स मिल जाएगा। चार नंबर देखिए, इंग्लिश का टेंशन है, आपको देख के जाना ही पड़ेगा। Why is the why is the autumn called the season of mist and mellow fruit यानी फ्रूटफुलनेस। देखिए पतझड़ को कुहासे और मधुर फल देने का मौसम क्यों कहा जाता है, तो आपको इसका उत्तर क्या लिखना है, autumn is called the season of mist and mellow fruitfulness, मतलब कि पतझड़ ऋतु को कोहरे की उपस्थिति के कारण कोहरे और मधुर फलदायी का मौसम कहा जाता है। Because of the presence of the mist, ठीक है। उसके बाद because during this season fruit और फ्रूट ऑन ट्रीज रिच यानी रिचेज टू एक्सट्रीम यानी रिपनेस, ठीक है। अब उसका हिंदी में देख लीजिए, पतझड़ ऋतु कोहरे की उपस्थिति के कारण कोहरे और मधुर फलदायी का मौसम कहा जाता है, और इसलिए क्योंकि इस मौसम में जो है पेड़ों पर फल अत्यधिक पकने की स्थिति तक पहुंच जाते हैं, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं फाइव नंबर। फाइव देखिए, ये लास्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, बाकी का पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी आपको और पंद्रह क्वेश्चन देंगे, वो आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा फ्री में, तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। In in this in this poem what will happen, उसके बाद when when the poet dies, मतलब ये कि इस कविता में जो है कवि जब मर जाएगा तो वो क्या होगा, तो आपको याद रखना है in the in this poem an epitaph, an epitaph में जो है क्या होता है, after the death of the poet the lady will not be remembered by anyone, मतलब कि इस कविता में जो एन एपिटाफ है उसमें कवि की मृत्यु के बाद महिला जो है यानी वोमेन जो है उसको यानी किसी के द्वारा याद नहीं किया जाएगा। उसके बाद here the poet has focused on a material यानी materialistic beauty and inner beauty. उसके बाद यहाँ पर क्या है कि यहाँ कवि ने भौतिकवादी सुंदरता और आंतरिक यानी सुंदरता पर ध्यान केंद्रित किया है, ठीक है। The poet says that is the inner beauty that remains forever, मतलब ये कि कवि कहता है कि ये आंतरिक सुंदरता है जो हमेशा बनी रहती है। उसके बाद लिखना है क्या कि द मेटेरियलिस्टिक यानी और आउटर ब्यूटी यानी जो बाहरी ब्यूटी है वो vanishes after the death of the person, मतलब ये कि भौतिकवादी या बाहरी सुंदरता व्यक्ति की मृत्यु के बाद खत्म हो जाती है, ठीक है। मेरे प्यारे स्टूडेंट, यहाँ तक आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा और आई होप आप सभी ये क्वेश्चन याद करके जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। गलती नहीं कीजिएगा, आप लोग ये क्वेश्चन हर हाल में याद करके जाइएगा। अगर सब्जेक्टिव अच्छे से बनाना होगा तो ये क्वेश्चन आपको याद करके जाना ही होगा, ठीक है। मैं आपको जो है बीस सब्जेक्टिव दूंगा जिसमें आपका पूरा का पूरा लड़ेगा, ठीक है। जैसे मैं फिजिक्स और बायो का दिया पूरा लड़ा, उसी तरह से मैं इंग्लिश का दे रहा हूं, तो आप लोग जल्दी से जल्दी टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा अगर कल का एग्जाम आपको फोड़ना है तो, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, यानी ऑब्जेक्टिव का क्लास में। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.